US presidential election 2020 में Donald Trump के आने से market में लगे रहेगी आग या फिर joy Biden के आने से market होगा क्रैश और नए इन्वेस्टर्स को मिलेगी नई आस। क्या आपको डर लग रहा है कहीं joy Biden के आने से आपका पोर्टफोलियो कहीं रेड ना हो जाए, या फिर आपको एक्साइटमेंट हो रही है कि कहीं joy Biden के आने से market में एंट्री करने का मौका मिल जाए, या फिर आपको लग रहा है कि पैसे डाल देने चाहिए, Donald Trump फिर से आ रहे हैं। अगर ये सारे सवाल आपके मन में भी आ रहे हैं तो आप इस वीडियो में बने रहे। US election का market में इम्पैक्ट देखने से पहले जरा US election का बैकग्राउंड बता देता हूँ कि जिस तरह से इंडिया में दो मेजर पार्टियां हैं, बीजेपी और कांग्रेस, उसी तरह से यूएस में दो मेजर पार्टियां हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक। रिपब्लिकन पार्टी के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो हैं Donald Trump, जो कि अभी प्रेजेंट राष्ट्रपति हैं अमेरिका के, और जो डेमोक्रेटिक पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो हैं Joe Biden, जो कि ओबामा के कार्यकाल में वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं आठ साल के लिए। US election में 538 इलेक्टोरल कॉलेज वोट होते हैं, जिसमें से 270 जिस पार्टी को मिल जाती है वो विनर कहलाता है। विनर पार्टी का डिसीजन भले ही नवंबर एंड तक हो जाए, लेकिन जो नई पार्टी होती है उसका कार्यकाल शुरू होगा नए साल में 2021 में जनवरी में, क्योंकि जो नई पार्टी होती है उसको अपने मंत्रिमंडल का विस्तार करने का मौका दिया जाता है। अब आते हैं हम मुद्दे पे कि US election का इतना इम्पैक्ट क्यों होता है ग्लोबल इकोनॉमी पे। तो इसको जानने से पहले आपको जानना पड़ेगा कि यूएस का जो पॉपुलेशन है वो वर्ल्ड पॉपुलेशन का 5% होता है और जो इसका जीडीपी या फिर इनकम है वो वर्ल्ड का 20% होता है। यही एक कारण है जो पूरे वर्ल्ड में इसका इम्पैक्ट पड़ता है। अब हम चार पॉइंट्स की मदद से समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से पॉइंट्स है जो Donald Trump के फेवर में है और वो हमारे nifty के फेवर में होगा या नहीं होगा। उसी तरह से चार कौन से पॉइंट्स है जो joy Biden के फेवर में होंगे और वो nifty के फेवर में होंगे या नहीं होंगे। जो फर्स्ट पॉइंट है वो है टैक्स रिलेटेड। Donald Trump ने अपने एजेंडा में सबसे पहले रखा है कि टेक अवे जो पैसा होता है किसी भी एम्प्लॉय का या फिर जो भी नागरिक होता है अमेरिका का, उसका इन हैंड पैसे ज़्यादा जाना चाहिए। तो इस चीज़ को लेकर बहुत ही सारे जो अमेरिकन हैं वो उत्साहित है और ये मौका हो सकता है कि Donald Trump जीत सकते हैं। उसी तरह उसके ऑपोजिट जो joy Biden है उन्होंने अपने एजेंडा में रखा है कि कॉर्पोरेट टैक्स या फिर जो नॉर्मल टैक्स होता है वो सारे बढ़ाए जाएंगे। इसके कारण वहाँ के लोग उससे नाखुश होकर डोनाल्ड जो Joe Biden है उनके फेवर में नहीं जा सकते हैं। जो सेकंड पॉइंट है वो है फॉरेन पॉलिसीज़ का। सभी को पता है कि Donald Trump H one B visa जो होता है, जिसके थ्रू दूसरे कंट्रीज़ के लोग अमेरिका में जाके जॉब कर सकते हैं, उसके नियमों में बदलाव करते हैं और उसको और भी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, जो दूसरे देश के जो नागरिक है वहाँ जाके वर्क करने में उनको आसानी नहीं होती है। तो इस तरह का जो इम्पैक्ट मेन होता है वो है IT companies के जो एम्प्लॉय होते हैं, जैसे कि टीसीएस या इन्फोसिस, उनके एम्प्लॉय आसानी से वहाँ नहीं भेजे जा सकते हैं और इस कारण से जो चीप लेबर का जो कॉन्सेप्ट है और जिससे भारतीय कंपनियों को फ़ायदा होता है वो नहीं होता है। तो इस कारण से भारतीय मूल के जो वहाँ पे निवासी है उनको फेवर में नहीं लगेगा और वो उनको वोट नहीं दे सकते हैं। इसके जस्ट ऑपोजिट जो डेमोक्रेटिक पार्टी के Joe Biden है उनका जो एच वन बी या फिर जो फॉरेन पॉलिसीज होता है थोड़ा लिबरल होता है, दूसरे कंट्रीज़ के लोग आसानी से यूएस में जाके जॉब कर सकते हैं। तो इसके फेवर में जो वहाँ के दूसरे देश के लोग हैं उनको वोट करेंगे और यहाँ पे Joe Biden का एक पॉइंट बढ़ जाता है जीतने का। जो सेकंड पॉइंट है वो भी फॉरेन पॉलिसीज़ के रिलेटेड ही है, लेकिन वो चाइना स्पेसिफिक है। जैसा कि हम लोगों को पता है कि Donald Trump जो है, जो कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक था उसको चाइना वायरस करके बुलाते हैं और जो उसके कारण उन्होंने ट्रेड वार शुरू किया था, जिसके कारण जो यूएस में चाइना से इंपोर्ट होने वाले चीज़ों में टैक्स का उन्होंने बहुत ज़्यादा मात्रा में टैक्स बढ़ा दिया था। इसका सीधा फायदा इंडिया जैसे कंट्रीज़ को हो रहा है, क्योंकि चाइना से उठ के इंडस्ट्रीज इंडिया जैसे कंट्रीज़ में शिफ्ट हो रहे हैं। इसके जस्ट ऑपोजिट बोला जाता है कि जो Joe Biden है उनका जो ट्रेड पॉलिसीज़ होता है चाइना के साथ बहुत ही लिबरल होता है, क्योंकि जो उनके बेटे हैं रॉबर्ट हंटर Biden, वो एक प्रोफेशनल लॉयर हैं और एक इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र हैं, जो उनके चाइना के बहुत सारे कंपनीज़ में उनका बहुत सारा स्टेक है। उनमें उनमें से जो मेन है एक बी एच आर करके कंपनी है जो बहुत ही बड़ी कंपनी है और उसमें टेन परसेंट से ज़्यादा का स्टेक उनका होता है। इसी तरह से जो हंटर Biden है इस तरह के बहुत सारे बिजनेस में घुसे हुए हैं, जैसे कि अर्ली स्टेज में स्टार्टअप्स को एक्विजिशन कर लेना या फिर क्रॉस बॉर्डर एक्विजिशन में बहुत सारे इनका रोल रहता है, जिस कारण से जो Joe Biden का रोल होता है ट्रेड का वो लिबरल होता है और इस बिजनेस का जो मेन सेंटर है वो है चाइना। इसीलिए जो चाइना स्पेसिफिक जो रूल्स होते हैं Joe Biden के वो बहुत ही लिबरल होने वाले हैं, इससे दूसरे कंट्रीज़ को कम फायदा होगा। इस कारण से जो दूसरे देश के निवासी है अमेरिका में वो Joe Biden के फेवर में वोट नहीं दे सकते हैं। तो अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो कुछ पॉइंट्स दोनों के फेवर में है तो कुछ पॉइंट दोनों के अगेंस्ट में है। तो कुल मिलाकर US election का शॉर्ट टर्म में इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, चाहे वो यूएस का डाउ जोन्स हो या फिर इंडिया का nifty हो। लेकिन आप अच्छे शेयरों में निवेशित रहिए और लॉन्ग टर्म के लिए निवेशित रहिए, पैसे जरूर बनेंगे। Thank you, धन्यवाद।